Hello everyone, here is Raman Sharma. After long time आप लोगों के लिए एक सबसे बेस्ट वीडियो लेके आया। बहुत ही डिफरेंट तरीके का एक कंसेप्ट है जिसको बोलते हैं IELTS में राइटिंग टास्क। बहुत सारे बच्चे लिसनिंग में अच्छा स्कोर आता है, रीडिंग में अच्छा स्कोर आता है, स्पीकिंग में भी आ जाता है, मगर सर प्रॉब्लम आती है राइटिंग में। राइटिंग में बच्चों का एक माइंडसेट बहुत ही अलग तरीके का किया जा चुका है। एग्जाम्पल बताऊं तो बहुत बच्चे एग्जाम में अच्छा स्कोर नहीं करते, उसका सबसे बड़ा कारण क्या होता है, शायद वो सोचते कि Raman सर हमारे पास तो आइडियाज नहीं है। पहली प्रॉब्लम आइडियाज नहीं है। दूसरी प्रॉब्लम, हमें सेंटेंस स्ट्रक्चर अच्छे से बनाना नहीं आता, हमें ये नहीं पता कि एसे का स्ट्रक्चर कैसे करें, हमें ये नहीं पता कि टॉपिक कौन सा आएगा, वोकैबुलरी नहीं है सर हमारे पास, सर हमें सेंटेंसेस को अच्छे तरीके से लिखना नहीं आता, क्या करें, कनेक्टर नहीं आते, सिनोनिम का कैसे यूज करें, क्या-क्या चीजें करें कि सर राइटिंग में बैंड स्कोर आ जाए। बहुत सारी वीडियोस डालता हूं, इनमें से एक आज का वीडियो स्पेशल मैं डालने वाला हूं राइटिंग पे। इसके बाद आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे और डेफिनेटली आप लोग एग्जाम के नजदीक पहुंच जाओगे। मैं नहीं चाहता कि कोई बच्चा बार-बार IELTS का एग्जाम दे, मैं नहीं चाहता कि उसका हर बार राइटिंग में स्कोर कम आए। आपको बहुत अच्छे तरीके से क्लियर कर दूं, चाहे एकेडमिक का बच्चा मेरा वीडियो देख रहा हो चाहे जर्नल का, अगर वीडियो देखने के बाद आपको लगता है कि सर हमें नॉलेज मिला, हाँ सर आपकी क्लास के बाद, आपकी वीडियो के बाद हमारा IELTS में स्कोर ऊपर जाने लगा है, तो डेफिनेटली आप चैनल को खुद तो सब्सक्राइब करोगे ही करोगे, साथ में कम से कम 5, 10, 15 लोगों से भी करवाओ, क्योंकि ऐसे ही वीडियोस मैं आप लोगों के लिए लेके आता रहूंगा। टाइम को वेस्ट नहीं करेंगे और वीडियो के कंसेप्ट को अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे। आइए देखते हैं कि क्या-क्या मैं आपको पढ़ाने वाला हूं, राइटिंग क्या होती है, क्या स्ट्रक्चर होते हैं और कैसे ये क्लियर होते हैं। हर एक चीज का एक एक कंसेप्ट हम क्लियर करेंगे, बिल्कुल टाइम नहीं वेस्ट करते। तो आइए सबसे पहले मैं आपको शो करता हूं कि IELTS की राइटिंग क्या कहती है। राइटिंग सबसे पहले आपको यह बोलती है, बच्चे देखो, आप सबको यह पता होना चाहिए कि टास्क 2 है, दैट्स ओके। 40 मिनट्स आपको लिखने के लिए मिलेंगे, दैट्स वेरी ओके। 250 वर्ड्स आपको मिलते हैं, दैट्स टू ओके। मतलब 250 का ऐसा नहीं होता कि आप 250 से एक वर्ड भी ऊपर नहीं लिख सकते, बहुत बच्चे 270 तक भी जा सकते हैं, मगर IELTS में प्रेशर इतना होगा एग्जाम में कि कभी लेंथ तो ऊपर जाती नहीं है। इसमें हेल्पिंग वर्ब काउंट्स नहीं होते, ये नहीं होता कि आपने is M R was were वो वाली चीजें काउंट नहीं होती। तो इंपॉर्टेंट क्या है आप लोगों के लिए एग्जाम को क्रैक करने के लिए, ये तो क्लियर है, चाहे एकेडमिक है चाहे जर्नल है। 40 मिनट लिखने को दिए, 40 में 40 नहीं लिखते बच्चे, 35 लिखते होते हैं, प्लस 5 मिनट की करते हैं हम प्लानिंग। आपको बताऊंगा कि कैसे प्लान करना है।
डरना नहीं है, ओवर थिंक मत करो, ओवर रीड मत करो। तो करना क्या है, सबसे पहले इसकी जो टाइप्स होती हैं वो होती हैं एट। मतलब आपको एग्जाम में इन एट टाइप्स के बीच बीच ही आपको आएगा। अगर इनसे बाहर आया तो Raman का चैनल रिस्पॉन्सिबल है। टाइप्स क्या क्या है अगर आपको बताऊं, बोथ व्यू है, प्रॉब्लम सॉल्यूशन है, एडवांटेज एंड डिसएडवांटेज है, एडवांटेज आउटवे डिसएडवांटेज है, डायरेक्ट क्वेश्चन है, do you agree और disagree, to what extent do you agree और डिसअग्री, पॉजिटिव और नेगेटिव। याद रखना एग्जाम इन एट के एट के बीच में से ही आएगा। किसी को बोथ व्यू का ऐसे आएगा, किसी को प्रॉब्लम सॉल्यूशन, किसी को अग्री डिसअग्री, कैसा भी। तो मैं आपको क्लियर कर दूं कि आपको क्या-क्या चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा, ये सब चीजें। और एक बात ध्यान रखना, डरो मत कि सर इतनी टाइप्स हैं हम कैसे क्रैक करेंगे। अरे कुछ नहीं है, आप लोग जस्ट एक टाइप को बहुत अच्छे तरीके से सीख लो, बाकी सारी लगातार सेम होती हैं। स्ट्रक्चर क्या है, एक्यूरेसी कैसे, बैंड स्कोर कैसे बूस्ट करें, आज आपको बताऊंगा। देखो बैंड्स को अगर आप बूस्ट करना चाहते हो तो मान लीजिए मैं आपको स्ट्रक्चर शो करता हूं तो आपको बड़ा पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिलेगा। आ, मान लो मैं अग्री और डिसअग्री का इस स्ट्रक्चर को मैंने आपके सामने लेके आता हूं। एग्जाम में जब आपको ऐसे आ गया अग्री और डिसअग्री, एक स्ट्रक्चर को क्लियर करूंगा और याद रखना सारे के सारे स्ट्रक्चर सेम होते हैं, बस थोड़ा बहुत फर्क होता है। न्यू स्ट्रक्चर का मतलब क्या है कि सबसे पहले है इंट्रोडक्शन। यह बात ध्यान में रखना कि टाइप कोई भी आ जाए विदाउट इंट्रोडक्शन आप एबल नहीं कि आप बैंड स्कोर ले आओ। और इसका हाफ बैंड मिलेगा इंट्रोडक्शन का, आधा बैंड। बनती कैसे है ये इंट्रोडक्शन? दो चीजें यूज की है मैंने, रिफ्रेज किया प्लस थीसिस किया। बहुत बच्चे डरते हैं कि सर रिफ्रेज क्या होता है। जो भी एग्जाम में आपको स्टेटमेंट मिलेगा उसको सनोनिम में लिखना इज कॉल्ड रिफ्रेज। एग्जाम्पल दे सकता हूं मैं, आ, आप ऐसा कीजिए, जैसे कोई भी हम टॉपिक ले लेते हैं, ये अच्छा है। मान लो ये स्टेटमेंट थी, some organization and companies require their employee to wear a uniform. ये जो है ये स्टेटमेंट है, इसको आप कितने सनोनिम के साथ लिखते हो, it is called a rephrase. जैसे सम का सनोनिम अगर आपको आता है, मैंने मेरे को आता है फ्यू, ऑर्गेनाइजेशन का नहीं आता तो ऑर्गेनाइजेशन लिख दिया, एंड कंपनीज का फर्म्स, रिक्वायर का नीड, देयर एम्प्लॉइज का वर्कर, मतलब आपको यह पता होना चाहिए कि आप कितने सिनोनिम जानते हैं, और जितने सिनोनिम आप जानते हैं आप डायरेक्ट उनको लिखिए और आपका 100% स्कोर बहुत अच्छा आएगा। बात कुछ भी नहीं है, आपको यह क्लियर होना चाहिए कि कोई भी टॉपिक आपको एग्जाम में करने के लिए आएगा तो आपने जस्ट रिफ्रेज और थीसिस को लिखना है। जैसे कि रिफ्रेज में आपको जिन जिन वर्ड्स के सिनोनिम आते हैं आप उनको लिखो, मतलब जो स्टेटमेंट है और आपने रिफ्रेज किया उसका मीनिंग सेम निकलना चाहिए। जिसका सन, देखो इसके लिए बहुत ज्यादा सिनोनिम की जरूरत नहीं होती, आपको सम का सिनोनिम पता होना चाहिए, फ्यू, पीपल का इंडिविजुअल, मासिस, ऐसा कुछ, गवर्नमेंट का अथॉरिटी, ये वाला। मैं एक सिनोनिम के ऊपर भी वीडियो डालूंगा जिससे आपको जो अगर सिनोनिम नहीं आता तो डायरेक्ट वर्ड को लिख दो, अगर आता है तो आपको उसको चेंज करके लिख दो, एग्जामिनर आपके चेंज करने से इंप्रेस होगा। दूसरी चीज है थीसिस। थीसिस पढ़ने के बाद एग्जामिनर को यह क्लियर हो जाएगा कि ऐसे में आप अग्री हो या आप डिसअग्री हो, बात खत्म। आप पॉजिटिव हो, आप नेगेटिव हो, आप एडवांटेज बता रहे हो, आप डिसएडवांटेज, मतलब ये नहीं है, आपकी मर्जी है बच्चे, आप चाहे अग्री हो चाहे डिसअग्री, एग्जामिनर को इससे कोई मतलब नहीं है। मतलब है कि आप किस तरीके से स्टेटमेंट को लिख रहे हो। स्ट्रक्चर की सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या रहती है, स्ट्रक्चर ये चाहता है कि आप लोग इंट्रोडक्शन को जितना अच्छा बनाओगे, क्योंकि first impression is a last impression, तो ये हाफ बैंड आपको इसका मिल जाएगा। तो बारी आगे बॉडी पैराग्राफ 1 और बॉडी पैराग्राफ 2, सर इसमें क्या करें? ये देखो मैं आपको शो कर दूं, इंट्रोडक्शन में तो रिफ्रेज और थीसिस ये हाफ बैंड लेके आएंगे, फर्स्ट इंप्रेशन लास्ट इंप्रेशन, जो स्टेटमेंट दी है सिनोनिम से लिखूंगा और थीसिस में कुछ नहीं है, बस यही बताना है इन अपकमिंग पैराग्राफ, जो आने वाले पैराग्राफ में I will disagree, I will agree, जो मर्जी, I am agree with this statement, I am disagree with this statement. इससे एग्जामिनर को पढ़ के पता चल जाएगा आप किस तरफ हो, अग्री वाली या डिसअग्री वाली। तो बॉडी पैराग्राफ को शुरू करने का सबसे अच्छा तरीका, देखो यहां पे लिखा है अग्री और डिसअग्री, आपकी मर्जी है, जिस तरफ मर्जी जाओ स्ट्रक्चर ये चलेगा, इधर भी जिस तरफ मर्जी जाओ स्ट्रक्चर ये चलेगा। चार चीजें आपको पता होनी चाहिए, चार चीजें, अगर आपको ये चार चीजें पता है तो एग्जाम क्लियर है और पहली बार में क्लियर है। कौन कौन सी ये चार चीजें हैं? सबसे पहले मैंने दिया हुआ है T S one, task statement 1, मतलब इसका क्या होता है कि मेन पॉइंट, इसका मतलब होता है मेन पॉइंट। मान लीजिए आप किसी को बोल रहे हो कि यार मैं अग्री हूं, तो आपने यह बताना है सबसे पहले शुरू करके कि मैं अग्री हूं तो मेरा पॉइंट क्या है, मैं क्यों अग्री हूं, क्या क्या बात है मैं अग्री हो गया। दूसरे नंबर पे आपने अग्री को पॉइंट बता दिया तो उसको करना है आपने एक्सप्लेन कि देखा ना मैंने बोला था मैं अग्री हूं तो ये कारण है इसलिए मैं अग्री हो गया, उसको एक्सप्लेन करना है बढ़ा चढ़ा के।
थर्ड में देनी है आपने एक एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल हमेशा झूठी होती है, जरूरी नहीं होता कि आपने, हाँ याद रखो एग्जाम्पल ये नहीं है कि आप लोकल हमारा ये है जो मिट्ठू है जो, जो कोई भी है आपने उसके एग्जाम्पल नहीं, एग्जाम्पल होनी चाहिए आपके लिए बहुत बड़ी इंटरनेशनल लेवल की। और लास्ट पे आता है इफेक्ट। इफेक्ट को आप रिजल्ट भी बोल सकते हो कि रिजल्ट क्या है। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट ये चार चीजें हैं। सबसे पहले मेन पॉइंट दो, उसको एक्सप्लेन करो, उसकी एग्जाम्पल दो और उसका रिजल्ट निकालो। यही बीपी टू में होता है। टास्क स्टेटमेंट टू मतलब दूसरा मेन पॉइंट क्या है, उसको एक्सप्लेन करो, उसका एग्जाम्पल दो और उसका इफेक्ट दो। याद रखो ये चार चीजों को लिखने के लिए हर एक के आप पहले कनेक्टर को यूज करोगे। कनेक्टर को यूज करने का तरीका बताऊं क्या है। मान लो ये देखो, सबसे बड़ी बात आपसे क्लियर करूं तो ये चीजें आपका बैंड स्कोर, और लास्ट पे आपको ये बताऊंगा कि अगर आप सारे एसे में हाफ बैंड और बूस्ट करना चाहते हो तो कैसे कर सकते हो। देखो टास्क स्टेटमेंट, जैसे आपने बॉडी पैराग्राफ को शुरू करना है तो सबसे पहला कनेक्टर आपका होना चाहिए टू कमेंट्स विद, उसके बाद कॉमा डालो। टू कमेंट्स विद डाल के आपने कोई भी पॉइंट मेंशन कर देना है, जो जैसा टॉपिक की डिमांड होगी वैसा। दूसरे नंबर पे आपको एक एग्जांपल भी दे दूंगा पॉइंट वाली, चिंता मत करो। जब आपने उस पॉइंट को बता दिया तो आपने उसको करना है एक्सप्लेन। एक्सप्लेन करने के लिए हमारे पास कनेक्टर होना चाहिए, और कनेक्टर क्या है, टू इलेबोरेट इट, फिर कॉमा। टू इलेबोरेट इट का मतलब कि अरे भाई मैं इसको और इलेबोरेट करके बताता हूं आपको। जब आपने इसको इलेबोरेट भी कर दिया तो थर्ड आ गई हमारे पास एग्जाम्पल, और एग्जाम्पल के लिए कनेक्टर है फॉर एग्जाम्पल। और ये हो गया एग्जाम्पल बता दी कि एक सर्वे कंडक्ट, और ये इंटरनेशनल होनी चाहिए। मैं आपको दो चीजें बता दूंगा, आप दोनों तरीकों से एग्जाम्पल डाल दो, कुछ फालतू करने की जरूरत नहीं है। और लास्ट पे आ गया रिजल्ट, और रिजल्ट के लिए आपने यूज कर लिया दस। ये बात याद रखो कि आपने चार कनेक्टर यूज किए हैं और ये चार कनेक्टर आपको बॉडी पैराग्राफ वन में काम आएंगे मान लो। तो बॉडी पैराग्राफ टू में चार कनेक्टर और चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप बॉडी वन और बॉडी टू के कनेक्टर सेम कर दोगे, ऐसा हुआ तो बैंड स्कोर खत्म। तो बॉडी टू को शुरू करने के लिए सबसे पहला कनेक्टर क्या यूज करूंगा, फर्दर, फर्दर मोर लिख लो, या फर्दर स्ट्रेंथनिंग माय व्यूज लिख लेते हैं हम। तो फर्दर मोर का मतलब क्या हो गया कि मैं भाई अब इस तरफ आ चुका हूं, ये मेरा टास्क स्टेटमेंट टू है। अब क्या करना है, मैंने एक्सप्लेन करना है। यहां पे एक्सप्लेन के लिए मैंने क्या यूज किया, टू इलेबोरेट इट। दोबारा टू इलेबोरेट नहीं बरतना, तो मैंने यूज किया इन अदर वर्ड्स, ये भी तो एक्सप्लेन के लिए। टू एक्सप्लिकेट इट, आप ये मैं आपको कॉमा डाल के बता देता हूं, टू एक्सप्लिकेट इट, आप इनमें से कोई भी यूज कर सकते हो, आपकी मर्जी है।
तो एग्जाम्पल के लिए मैंने कौन सा कनेक्टर यूज करना है, मैं यूज करूंगा सबसे ऊपर क्या यूज किया फॉर एग्जाम्पल, तो नीचे मैं यूज करूंगा फॉर इन इंस्टेंस, एग्जाम्पल हो गया। तो रिजल्ट के लिए ऊपर मैंने दस यूज किया था और नीचे मैं हेंस यूज कर लूंगा। ये देखो कि ऊपर और नीचे मतलब बॉडी वन और बॉडी टू के कनेक्टर सेम नहीं है, ये अलग होने चाहिए तो ही आपके बैंड स्कोर आएंगे, अगर सेम हो गए तो नहीं आएंगे। और सबसे लास्ट पे आ गया कंक्लूजन, और कंक्लूजन में कुछ नया नहीं करना। आपने जो टास्क स्टेटमेंट वन में मेन पॉइंट दिया था, जो टास्क टू में आपने मेन पॉइंट दिया था, आपने उन दोनों को ही रिफ्रेज करके लिखना है और कोई नया पॉइंट नहीं डालना। जैसे कि कंक्लूजन में कंक्लूजन लिख के कॉमा, जो बॉडी पैराग्राफ वन का मेन पॉइंट है, जो बॉडी टू का मेन पॉइंट है, अगर आपको सिनोनिम आता है तो आप सिनोनिम को यूज करो, अदरवाइज आप सेम को सेम भी उतार सकते हो। कंक्लूजन में बाहर से कुछ नया नहीं डालना। और याद रखना ये सबसे बेस्ट तरीका है आपने अगर एग्जाम को क्लियर करना है। इंट्रोडक्शन का मिलेगा हाफ बैंड, कंक्लूजन का मिलेगा हाफ बैंड, मतलब टोटल हो गया एक बैंड। 2.5 मिलते हैं बीपी वन के, 2.5 मिलते हैं बीपी टू के, मतलब ढाई ढाई पांच और आधा आधा एक छह। टास्क टू के टोटल होते हैं छह बैंड स्कोर। आपको बैंड स्कोर में बूस्ट के लिए क्या करना चाहिए, एक्टिव और पैसिव में आपको गेम खेलना चाहिए। एक्टिव और पैसिव, अगर आप पैसिव में बना सकते हो ना, एक तरफ लिखा हुआ है government can take strict action, अगर आपने ये लिख दिया ना strict action can be taken by government, तो आपका एक बैंड या आधा बैंड आपका बढ़ेगा ही बढ़ेगा। पूरे एसे में आप डिजाइन कर दो। आप डिजाइन करने का मतलब क्या है कि आप एग्जामिनर को ये शो कर दो कि भाई मेरे को ये आता है, मैं लिख सकता हूं। मैं आपको बहुत अच्छे तरीके से कोई भी एक टॉपिक उठाते हैं, मान लो आ, अगर मेरे को यहां पे ना अग्री डिसअग्री का कुछ भी मिलता है तो मैं आप लोगों के लिए, ओ वेरी गुड मिल गया, ये अच्छा है। मैं आपको ये बताता हूं कि कौन-कौन से कनेक्टर मैं यूज करता हूं और कैसे मैं इसको लिखता हूं। ये तो स्ट्रक्चर है अग्री डिसअग्री का, ये भी स्ट्रक्चर है। We can find out no issues. आप लोगों के लिए मेरे पास बहुत कुछ होता है, चाहे अगर कोई भी मिल जाए तो मैं आपको ये बताता हूं कि बॉडी कोई भी टॉपिक हो आपको चार चीजें आनी चाहिए। अगर चार चीजें आती है ना तो आप पेपर में क्लियर हो। मान लो इस पैरा की बात करता हूं, बात खत्म। इसके मैंने चार चीजें कौन-कौन सी यूज की हैं, देखो अंदर से नहीं पढ़ा रहा, टाइम नहीं वेस्ट कर रहा। सबसे पहला कनेक्टर मैंने यूज किया टू बिगिन विद और टू कमेंट्स विद, आप लिख सकते हो ना पहला। दूसरा कनेक्टर यूज किया टू एक्सप्लेन इट, जो मैंने टू बिगिन विद से मैंने कोई एक पॉइंट मेंशन कर दिया कि मेरा तो भाई ये पॉइंट है।
मैंने अपना पॉइंट मेंशन करके टू एक्सप्लेन इट किया, मैंने उसको कर दिया एक्सप्लेन। थर्ड पे मैंने यूज किया टू साइट एन एग्जाम्पल और मैंने एग्जाम्पल को ऐड कर दिया। चाहे आप फॉर एग्जाम्पल लिख सकते हो, टू एपिटोम लिख सकते हो, आप फॉर इंस्टेंस लिख सकते हो, कुछ भी। और लास्ट पे द एविडेंस प्रूव्स दैट, आप इसकी जगह एज अ रिजल्ट जो मैंने कनेक्टर बताया, हेंस बताया, दस बताया, मगर आप याद रखो कि मैंने कुछ नहीं किया, मैंने ये चार चीजें की हैं, number one, number two, number three, number four. जो बॉडी वन में कनेक्टर होंगे बॉडी टू में सेम नहीं होंगे। ये देखो, आपने बॉडी टू में मैंने कनेक्टर मूविंग फर्दर, इसका मतलब क्या हो गया कि मैं इसको अपने पॉइंट को आगे लेके जाता हूं। इन अदर वर्ड्स एक्सप्लेन करने के लिए, टू एपिटोम एग्जाम्पल के लिए और दस रिजल्ट के लिए। मतलब आपको यह पता होना चाहिए कि चार चार पॉइंट अगर आपने मेंशन कर दिए तो आपका एग्जाम पहली बार में क्लियर है। कुछ भी नहीं करना आप लोगों ने, सबसे बेस्ट तरीके से आपको बताया। एक्टिव पैसिव करोगे तो बहुत अच्छा है, आपका स्कोर और बूस्ट हो जाएगा। जो जो कनेक्टर्स मैंने आपको बताए हैं, अगर आप एग्जाम में सेम यूज करके आओगे ना, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना कि आपकी वीडियो देखी थी और राइटिंग में बहुत सुधार आया। आइडियाज की टेंशन मत लो, आइडियाज किसी के ये नहीं होता अच्छा है बुरा है, ऐसे आइडिया का रैंक थोड़ी होता है। जो टॉपिक में पूछा है आप उसकी बात करो। ग्रामर में अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो मैं एक नया बैच शुरू कर रहा हूं, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किसी से एक पैसा नहीं लूंगा, बस उसके बदले में आप चैनल को ग्रो करो, सब्सक्राइब करो, बस मेरे को और कुछ नहीं चाहिए आपसे, आपका प्यार चाहिए, आप चैनल को ग्रो करते रहो, दैट्स इट। आप वीडियोस को शेयर करते रहो। मैं अक्टूबर से, तीन चार अक्टूबर से मैं शुरू कर रहा हूं इस चीज को, और आपको नोटिफिकेशन आपको चैनल के ऊपर आ जाएगा। ग्रामर को स्ट्रॉन्ग करो, टॉपिक में आपको पॉइंट पता होना चाहिए, और ऐसे का structure introduction, body paragraph one, body paragraph two और कंक्लूजन, बात खत्म, बैंड और कनाडा की तैयारी, टाए टाए ओके। तो ये चीजें आपको फॉलो करनी पड़ेंगी। सेंटेंस स्ट्रक्चर नहीं आता बनाना तो मेरी ग्रामर की बहुत सारी वीडियोस आप उसको देखो। डे बाय डे मैं आपके लिए चीजें लेके आता रहूंगा। अगर आपने वीडियो को ध्यान से सुना है ना, तो याद रखिए आप इसको सेम अप्लाई कीजिए और हंड्रेड परसेंट आपको रिजल्ट मिलेगा, ये मेरा प्रॉमिस है। वीडियो कैसा लगा आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। अगर वीडियो देखने के बाद आपका जरा सा भी आपको चेंज फील होता है तो मेरे को बहुत खुशी होगी कि मैंने अपने बच्चे की जिंदगी बनाई। थैंक यू, रिस्पेक्ट है सबकी, सभी छोटे बहन भाई हैं, दोस्त मित्र हैं मेरे, जो भी मेरे चैनल को फॉलो करते हैं। मेरा तो कौन सा चैनल है, आपका चैनल है, हम सबका चैनल है, इसको आप बढ़ाओ। पंजाब का नंबर वन बन गया और इंडिया की बारी है अब। Love you, take care, goodbye, thank you so much for being with Raman's IELTS. Thank you.